अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ गुलाम नबी। इस वीडियो में हम Microsoft Teams पर अपनी Online Classes को स्केड्यूल करना सीखेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपने कोई भी वेब ब्राउज़र ओपन करना है और उसके बाद हमारे पास Microsoft Teams का जो लिंक है teams dot microsoft dot com, उस पर जाके हम अपने आईडी और पासवर्ड से login करेंगे। login करने के बाद आपकी प्रोफाइल जो है वो इस तरह से आपके सामने डिस्प्ले आ जाएगा। और अगर ये डिस्प्ले ना आए तो आपने क्या करना है, लेफ़्ट साइड पे हमारे पास जो मेन्यूज़ हैं इसमें से teams को आपने सेलेक्ट करना है और आपके सेक्शंस के नाम जो हैं वो आपको डिस्प्ले हो जाएंगे। अब हर एक सेक्शन के अंदर आपने अपना जो है क्लास को स्केड्यूल करना है। मैं एक सेक्शन के अंदर क्लास को स्केड्यूल करके आपको दिखा देता हूँ। फ़र्ज़ फ़र्ज़ कर ले मैंने ये C S B C one में जो अपना लेक्चर स्केड्यूल करना है तो मैं इस पर क्लिक करूँगा और उसके बाद यहाँ पर आपको टीचर्स के नाम शो हो जाएंगे जो इस क्लास को पढ़ा रहे हैं। तो इसमें आपने क्या करना है, अपना लेक्चर स्केड्यूल करने के लिए अपने नाम पे आप क्लिक करेंगे। जैसे मैंने अपना लेक्चर स्केड्यूल करना है तो मैं अपने नाम पे क्लिक करूँगा तो इस तरह से इंटरफेस आ जाएगा। उसके बाद हमने मीटिंग स्केड्यूल करने के लिए टॉप राइट साइड पे जहाँ पे हमें ये मीट का ऑप्शन नज़र आ रहा है, इसके साथ ही एरो का निशान है, हम इस पर क्लिक करेंगे तो टू ऑप्शंस हैं और मीटिंग स्केड्यूल करने के लिए हमने चूज़ करना है जी स्केड्यूल अ मीटिंग और हमारे सामने ये इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर आप टाइटल जो भी आपने लिखना है वो लिख लें, मैं यहाँ पर लिख लेता हूँ जी। तो टाइटल मैंने लिख लिया है कंप्यूटर लेक्चर ऑन वेंसडे। चूँकि हमने वेंसडे वाले दिन का एक ही लेक्चर स्केड्यूल करना है तो मैंने ये टाइटल लिख दिया अपने मीटिंग का, कंप्यूटर लेक्चर ऑन वेंसडे। उसके बाद जस्ट यहाँ से नीचे हम सेलेक्ट करेंगे डेट को, कि किस डेट को आपका आपकी ये मीटिंग जो है आपने करनी है। तो हम 16 को सिलेक्ट करेंगे वेंसडे और फिर टाइम अपने लेक्चर का आप सेलेक्ट करेंगे। यहाँ से आ, मेरे मेरा जो लेक्चर है इस क्लास के अंदर वो जी वेंसडे वाले दिन वो है आठ बजे, तो यहाँ पर मैं एट ए एम सेलेक्ट करूँगा। और उसके बाद हमारा जो है यहाँ पे ये थर्टी मिनट का लेक्चर बन जाएगा। हमने फोर्टी का बनाना है तो यहाँ से हम थर्टी की बजाय इसे फोर्टी कर देंगे। तो ये देखें हमारा चालीस मिनट का लेक्चर जो है वो आठ से आठ चालीस तक, और ये आप लोगों ने देख लेना है। उसके अलावा एक और जो चीज़ आप लोगों ने लाजमी देखनी है वो ये कि बिल्कुल ऊपर यहाँ पर टाइम जोन आपका होना चाहिए, ये इस्लामाबाद कराची। और अगर टाइम जोन आप स्केड्यूल कर रहे हैं मीटिंग तो टाइम जोन ये नहीं है तो आप यहाँ पे क्लिक करें और ये वाला टाइम जोन जो है वो आपने सेलेक्ट करना है, अदरवाइज़ आपके स्टूडेंट्स को और वो डे लेक्चर का टाइम डिफरेंट शो होगा। अच्छा, ये काम करना है, टाइटल लिख लिया, डेट सेट कर ली, टाइम सेट कर लिया और उसके बाद जस्ट आप लोगों ने क्या करना है, राइट साइड पे सेंड का ऑप्शन है हमारे पास, इस पे हम क्लिक कर देंगे और आपके नाम वाले चैनल में ये मीटिंग स्केड्यूल होके आ जाएगी।
तो इस तरह आपने वन बाय वन अपने हर एक सेक्शन के अंदर जाके, अपने नाम वाले चैनल में जाके और नाम वाले चैनल में जाके आपने क्या करना है, मीटिंग स्केड्यूल करनी है। मीटिंग स्केड्यूल करने के बाद एक इंपॉर्टेंट काम जो आप लोगों ने करना है वो मीटिंग के ऑप्शंस सेट करने हैं। पहले तो हर एक सेक्शन में अपने नाम वाले चैनल में जाके हमने इंडिविजुअल हर सेक्शन की जो मीटिंग सेट कर देनी है, उस सेक्शन का जिस टाइम पे आपका लेक्चर है वो टाइम आपने सेट कर देना है। अच्छा, उसके बाद आपने क्या करना है, फर्ज कर लें इस वाले क्लास में मैंने ये मीटिंग स्केड्यूल की है, तो इसके मीटिंग ऑप्शंस हमने सेट करने हैं। वो किस तरह से, आप इस ब्लू पट्टी पे क्लिक करेंगे और उसके बाद यहाँ पर हमारे पास ऑप्शन है मीटिंग ऑप्शंस, आपने इस पर क्लिक करना है और एक नई विंडो आपके सामने ओपन आ जाएगी, नया टैब। तो यहाँ पर आपने जो चीज़ सेट करनी है, number one who can bypass lobby, तो यहाँ पर आपने ओनली मी एंड को ऑर्गेनाइजर लिखा होगा, आपने यहाँ से सिलेक्ट करना है second last people in my organization. आपने लाजमी मीटिंग के ऑप्शन सेट करने हैं, अदरवाइज स्टूडेंट्स क्लास को ज्वाइन नहीं कर पाएंगे। अच्छा, उसके बाद नेक्स्ट जो आपने एक चीज़ सेट करनी है, who can present, तो ये आपने ऐसे ही रहने देना है, only me. Allow mic Fᴏʀ attendees, तो ये आपने ऑफ कर देने हैं, कैमरा भी ऑफ कर देना है। और जस्ट ये अपने ऑप्शंस जो हैं जो मैंने आपको बताया ये आप लोगों ने सेट इस तरह से कर देने हैं। और उसके बाद आपने जस्ट क्या कर देना है, सेव कर देना है। और सेव करने के बाद ये विंडो आपने जो है वो क्लोज़ कर देनी है और यहाँ से आप अगेन मीटिंग ऑप्शंस वाला क्लोज़ कर देंगे। तो इस तरह से ये एक मीटिंग जो मैंने स्केड्यूल की है उसका टाइम, उसकी डेट और फिर ये सेंड के बाद जब ब्लू पट्टी आ जाएगी तो फिर आपने मीटिंग ऑप्शंस पे जाके मीटिंग ऑप्शंस जो हैं वो अपने हर एक स्केड्यूल की हुई मीटिंग के ऑप्शंस लाजमी सेट करने हैं। तो इस तरह से आप लोगों ने अपनी क्लासेस को ऑनलाइन स्केड्यूल करना है। होपफुली आपको समझ आ गई होगी। Thank you, अल्लाह हाफिज़।